नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी को बता दें कि कोई अपना दूर जा रहा है जी हाँ दोस्तों आज की इस वीडियो की सच्चाई आप सभी की रोंगटे खड़े कर देंगे जी हाँ दोस्तों आप सभी को बता दें कि अब आप ब अपना प्यार हो, पैसा हो, धन हो, दौलत हो, या आपका कोई ऐसा रिष्टा हो, जिससे आप बहुत ही ज्यादा प्यार करते हैं, अपना मानते हैं, वह आज के समय में आपसे दूर जा रहा है। जी हाँ दोस्त, चाहें वो इश्वर भी हो सकता है, आपकी माता पिता, आपके भाई बहन, कोई भी हो सकता है, जो अभी आपसे नाराज हो रहे हैं, आपसे अच्छा व्यवहार नहीं कर रहे हैं। इस वीडियो का शार को समझने का प्रयास करें। वीडियो लेकर आए हैं। तो दोस्तों आपसे हम निवेदन करते हैं कि वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नहीं हैं, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा, चलिए बात करते हैं। जी हाँ दोस्तों मैं गारंटी देता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके होश उड़ने वाले हैं। जी हाँ, दोस्तों ये वीडियो आपको हिला कर रख देगा क्योंकि इस वीडियो में कुछ ऐसी रहस्यमई बातों के बारे में बताया गया है। जी हाँ दोस्तों आपके लिए ये वीडियो हमने बनाया है जिसमें हम आपको बताने जा रहे हैं। आप उन संकेतों को दूसरों को बता देते हैं और फिर होती है। आपकी हानी और आपको नहीं मिल पाती। ईश्वर की कृपा, जी हाँ दोस्तों आप बनी रहे। वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक पूरा वीडियो देखिए, वीडियो केवल आपके लिए बनाया गया है। आपके जीवन में इस वीडियो को देखने के बाद कुछ न कुछ बदलाव अवश्य आएगा। आपके जीवन को एक नई दिशा प्राप्त होगी। शुरूआत करते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक निवेदन है कि पूरे भक्ति भाव के साथ कॉमेंट में जैमाम भ सिद्धी की शुरूआत करते हैं। हम जानते हैं कि आप बहुत ही भावुक इंसान हैं। आप जिसके साथ जुड़ते हैं बड़े ही दिल से जुड़ते हैं। आप भेद भाव नहीं करते हैं। भूल जाते हैं कि लोग मन ही मन आपसे नफरत भी कर सकते हैं। आपका दुर प्रविनादारी से भरोसा उठ जाता है। आपको बहुत बुरा लगता है या यूं कहें कि आपका दिल तूट जाता है। आपको होश्यार होने की आवश्यक्ता है। यह दुनिया है इस तरह नहीं चलती जैसी आप इसे समझते हैं। यह आपकी तरह नहीं है तो आपको भी अब इस दुनिया के अनुसार थोड़ा सा सतर्क बनना होगा। दूसरों को हानी पहुंचाने के लिए नहीं आपको अपने आपको बचाने के लिए होश्यार बनना होगा। जी हाँ। दोस्तों हमारी बस यही कोशिश रहती है कि आपको छोटी छोटी बातें कुछ न गूप में लाभ अवश्य पहुंचाएंगे। आपके जीवन में किसी न किसी प्रकार का बदलाव अवश्य लेकर आएंगे। जी हाँ दोस्तों, हम जानते हैं कि आप अंजाने में ही सही ऐसी गलतियों को दोहराते हैं जान बूज कर नहीं करते हैं वैसे तो आप बहुत बुद्धिमान है आपको यह भी बता दिया जाएगा कि यह काम आवश्यक है और इसे अवश्य करना है और दूसरा काम बिलकुल अनावश्यक ऐसे बिलकुल छोड़ देना है तो आप तुरंट अपनी तर्क शक्ती से पता लगा लेती हैं कि इस काम को करना है कि नहीं करना है लेकिन अपनों के बीच पहुँच कर आपस सारी बुद्धिमानी भूल जाते हैं आपकी बुद्धिमानी धरी की धरी रह जाती है दोस्तों आप जानते हैं कि जो दुश्मन बाहर से आते हैं उनको तो हम बड़ी आसानी से पहचान जाते हैं उनके लिए हम तैयारी भी कर लेते हैं लेकिन दुश्मनों का क्या जो हमारे अपनों के बीच ही चुके हैं और हमें उनके बारे में भनक तक नहीं है और एक ना एक दिन जब समय आएगा जब सही मौका होगा तो वह दुश्मन बात करेगा और आपको चोट पहुँचाएगा। जी हाँ दोस्तों कुछ लोग तो आपसे ऐसे जुड़े हुए हैं जो केवल और केवल अपना स्वार्त सिध कर रहे हैं लेकिन इस चिकनी चुपडी बातें करके आपको एक लाकर आपके मन के भावों का दुरुपयोग कर रहे हैं आपके उनका शोशन कर रहे हैं आपका मूल्य संपदा को लूट रहे हैं, ऐसे लोग आपके सबसे बड़े दुश्मन हैं, इन्हें आप पहचानिये, आप अपने तर्क शक्ति का इस्तिमाल करिए, अपनी भावनाओं को थोड़ा सभा लिए, हर जगह भावनाओं से काम नहीं चलता है, अब खो जाने से काम नहीं अपनी तर्क शक्ति से ऐसे लोगों को पहचानिये और उन्हें अपने जीवन से दूर कर दीजिये, वरना ऐसे लोग आपके हर एक सुख, आपकी हर एक सुविधा को सुख जाएंगे और आपको लाब प्राप्त नहीं हो पाएगा, दोस्तों हम जानते हैं कि वैसे भी अभ के मन में कोई मलाल नहीं है, आप बड़ी ही संतुष्ट प्रवृत्ति के इंसान है, आपको जो भी जीवन में मिल गया, आपने उससे काम चला लिया, आपने किसी से शिकायत नहीं की, किसी के सामने अपना दुखडा नहीं रोया, आप अपने कश्ट अपने तक ही रखते है छुपा कर रखते हैं, लोगों को जाहिर नहीं होने देते, आपका मुस्कुराता चेहरा लोगों को धोखा दे जाता है, लोगों को ऐसा लगता है कि आपके पास कोई कश्ट ही नहीं है, आपके पास तो सुक संपदा भारी पड़ी है, अच्छी बात है, लोगों को यह सब पता होना चाहिए लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं जिन्हें आपको अवश्य ही छुपाना चाहिए उन बातों को जाहिर नहीं करना चाहिए दोस्तों वीडियो में बनी रही है शुरू से लेकर अंत तक बने रही है आखरी की दो बातें ऐसी हैं जो आपको जानना बेहद आवश और हम गारंटी देते हैं कि आपको अब तक उन बातों के बारे में भनक तक नहीं और आप लगातार उन बातों को दूसरों से बताते चले आ रहे हैं और उन बातों का पूरा लाव आपको प्राप्त नहीं हो पा रहा है। आपको केवल और केवल निराशा ही प्राप्त हुई है तो अब आपको सतर्क होना है। होश्यार होना है तो दोस्तों आपको बताते हैं कि कौन सी भी बाते हैं जो आपको नहीं बतानी है। सबसे पहली बात कि आप अपने सपने किसी को भी कभी न बताएं। जी हां दोस्तों, ईश्वर सपने के माध्यम से आपको संकेत देते हैं। जी हां, दोस्तों पर कभी-कभी तो ऐसा भी देखा गया है। किसी सपने के माध्यम से आपको भविश्य भी दिखा दिया जाता है। जी हाँ, दोस्तों इस बात के कई प्रमाण हैं कि ईश्वर ने कई लोगों को सपने के माध्यम से उनके भविष्य के दर्शन कराए हैं, जिससे उनके जीवन में बहुत बड़ी बदलावाए हैं, तो आपके जीवन में भी कभी कभी कोई न कोई ऐसे सपने आते हैं, जो आप को सोचने पर मजबूर कर देते हैं, फिर आप सुभ out जाकर उन सपनों के बारे में बात करना शुरू कर देते हैं। अपनी नस्दीकीयों को बताते हैं कि मुझे ऐसा सपना आया, वैसा सपना आया। लेकिन को ऐसा करना नहीं है आप अपने मन में विचार करिए किसी बुद्धिमान इंसान के द्वारा बताई गई बातों के अनुसार पता लगाने की कोशिश की थी इस सपने का क्या मतलब है लिकिन यह केवल और केवल आप तक ही होना चाहिए इसे आपको किसी को बताना नहीं है आने वाले सपने अक्सर हमें भूल जाते हैं याद नहीं रहते हैं लेकिन जिस सपने के माध्यम से इश्वर हमें संकेत देना चाहते हैं वह अपना हमें पूरा का पूरा याद रहता है वह ऐसे याद रहता है जैसे कि वास्तविक घटना हो और समझ लीजिए कि वही सपना हमारा संकेत है जो इश्वर हमें देना चाहते हैं कुछ न कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं जी हाँ दोस्तों अब आपको कमेंट करके बताना है कि आपके अंदर यह आदत है कि नहीं आप अपने सपनों को अपनी नजदीकियों के साथ में बताते हैं चर्चा करते हैं कि नहीं करते हैं तो इसी क्रम में दूसरी बात जो आप दूसरों को हमेशा बता देते हैं वह होता है उपाय जी हाँ दोस्तों आपके जीवन में कई कष्ट चल रहे कई परेशानियां चल रही हैं और आप उन कष्ट और परेशानियों से मुक्ति प्राप्त करने के लिए तरह तरह के उपाय करते रहते हैं। उपाय करना बेहद आवश्यक है। उपाय के माध्यम से हम अपने आसपास की उर्जा को बदलने की कोशिश करते हैं। यानि कि हमारे आसपास की नकारात्मक उर्जा को हटाने की कोशिश करते हैं, जिससे सकारात्मक उर्जा पॉजिटिव एनरजी हमारे पास आ जाए और हमारा जीवन बदल जाए। लेकिन इसमें सबसे बड़ी भूल ये होती है कि आप उस उपाय के बारे में बता देते हैं, जो की बहुत बड़ी भूल है। दोस्तों आप जिस उपाय को भी कर रहे हैं, उसे जितना हो सके उतना गुप्त रखें। अपने पुत्र, अपने भाई, अपनी पत्नी तक को छुपाय के बारे में कभी न पता है, तो वह उपाय निश्चित ही फलित हो। जी हाँ दोस्तों, आपने बस सुना ही होगा कि जोग, जुगत और मंत्र उपाय फल है, तब आई जब करे दुराव, यानि कि आप जितना ज्यादा चुप आएंगे, उतना ही ज्यादा उसका परिणाम प्राप्त होगा। इसी क्रम में दोस्तों, तीसरा है, कि वह मंत्र या वह पूजा जो आप कर रहे हैं, वह आप दूसरों को बता देते हैं। उस इनसान को भी प्राप्त होने लगेगा, जिसे आपने पता किया है। जी हाँ, दोस्तों ऐसी कई और भी बाते हैं, जो हमें छुपा कर रखनी चाहिए। लिस्ट बहुत लंबी है, लेकिन समय बहुत कम है। इस वजह से सारी बातों को बता पाना संभव नहीं है, तो जो बातें हमारी रोज मर्रा के जीवन से जुड़ी हैं, आज हम केवल उनहीं के विशय में चर्चा करेंगे। इसी के साथ साथ दोस्तों, जब भी आप माला, फिर यदि आप माला फिरते हैं, तो जब भी आप माला फिर हैं, तो अपनी माला को छुपा कर रखे, और हो सके, तो एक आंत में ही फिर हैं। जब भी आपको कोई माला फिरते हुए देखेगा, तो आपको जो माला फिरने का फल प्राप्त होगा, उसका आधा फल है। उस इंसान को भी अपने आप प्राप्त हो जाएगा। ये विधी का विधान है। दोस्तों की से कोई बदल नहीं सकता है, इसी क्रम में दोस्तों चोथा है, आप अपनी आमदनी, अपनी प्रॉफिट के बारे में लोगों को बता देते हैं, जी हाँ दोस्तों वैसे तो आपको पाकर ही रखते हैं, लेकिन कभी कभी आप जोश में आकर जब चर्चाएं गर्म हो जाती हैं, लोग बातें करने लगते हैं, माहौल बन जाता है तो आप जोश में आकर अपने पैसे के बारे में लोगों को बता देते हैं, यदि आपको फाइदा हो रहा है, तो कभी जाहिर मत करिये, किसी के सामने की आपको फाइदा हो रहा है, इसका दुश परिणाम ये है कि जब भी आप ये कहते हैं कि मुझे इतना फाइदा हो रहा है या केवल आप इतना ही कह दें मेरे पास बहुत पैसा है जब मुझे बहुत आमदनी हो रही है पैसे की कोई दिक्कत नहीं है तो ऐसा कहते ही हमारी लक्षमी का बंधन हो जाता है जी हाँ दोस्तों अध्यात् लक्षमी का बंधन कर देते हैं और जब लक्षमी का बंधन हो जाता है उसके बाद फिर लक्षमी आपके पास आने से खत्रा नहीं लगती है या यूं कहें कि आपकी आमदनी धीरे-धीरे घटने लगती है इस बात को आपने कई बार नोटिस भी किया होगा दोस्तों जैसे ही आपने अपनी आमदनी के बारे में बखान करना शुरू किया लोगों से खुल कर बात करनी शुरू करें वैसे ही आपकी आमदनी पर इसका प्रभाव अवश्य पढ़ता है ऐसा इसलिए भी हो जाता है क्योंकि जो आपकी आमदनी सुन रहा है हो सकता है उसकी आमदनी आपस कम हो सकता है वह आपसे जलता हूं आपसे बुरी स्थिती में रह रहा हो तो उसके मन से जो भाव निकलेंगे उनका भी तो कुछ न कुछ प्रभाव आपके उपर पड़ेगा आपको अपनी इंकम अपनी आमदनी के बारे में बिल्कुल चुप हो जाना है किसी से कोई चर्चा नहीं करनी है दोस्तों समय आने पर अपने आप चीजें देखने लगती हैं आपको दिखाने या चाहे करने की आवश्यक्ता बिल्कुल भी नहीं है जी हां दोस्तों ये आपके अंदर एक कमी है जिसे हम कह सकते कि आप जोश में आकर कुछ ऐसी हरकतें कर जाती कुछ ऐसी बातें भूल जाते हैं जिनके लिए बाद में फिर आपको भी पच्छताना पड़ता है और दोस्तों वीडियो के अंत में आपको पाँचवा बताते हैं कि जब भी आप किसी देवी स्थान पर जाने की तैयारी करते हैं जैसे कोई तीर्थ स्थान वगेरह की आप तैयारी कर जैसे आप वैशनो देवी जाना चाहते हैं या कहीं और जाना चाहते हैं तो आप उसकी लोगों से चर्चा करना शुरू कर देते हैं जो कि बहुत ही गलत है जी हाँ दोस्तों ये गलती तो अक्सर लोग दोहराते हैं मैंने देखा है कि लोग अक्सर दिव्य स्थानों पर धीरे स्थानों पर जाते हैं और पहले ही उसका बखान करना शुरू कर देते हैं जितना हो सके उतना गुप्त रखें कि आप कहां जा रहे हैं किस स्थान पर जा रहे हैं जब आप लोट कर आएंगे तो अपने आप लोगों को पता लग जाएगा लेकिन जब आप जा रहे हैं उस समय आप बिलकुल भी चर्चाना करें इसी लिए तो जिन स्थानों पर मौजूद उर्जा का प्रभाव आपके उपर नहीं पड़ता है आप देखते होंगे कि लोग तमाम तीर्थ स्थानों पर घूम रहे हैं तमाम देवी स्थानों के दर्शन कर रहे हैं तब भी पीडित है तब ही परेशान है उन्हें कोई लाब प्राप्त नहीं हो रही है इसका मतलब यह तो नहीं कि देवी स्थानों पर देवी शक्तियां नहीं है उनके असर नहीं होते प्रभाव नहीं होते इसका मतलब यह है कि आप पहले ही गलती करके आ गए आप जिन जिन लोगों को बता कर आई है जिन जिन लोगों को पता है कि आप किस देवी स्थान पर जा रहे हैं उन लोगों को भी आपके पुन्य का फल बच जाएगा तो समझिये कि आपने अपना फल कितने लोगों को पहले ही बांट दिया तो आपको यह गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है जी हाँ दोस्तों और भी कई छोटी छोटी बाते हैं जो आपको किसी को बताना नहीं है जैसे कि आप किस समय पूजा पाट करते हैं आप किस देवी या देवता की पूजा करते हैं आप किस दिन वृत रहते हैं वगेरा वगेरा अपने आप लोगों को यदी पता चल जाता है तो कोई समस्या नहीं है लेकिन अपनी तरफ से आपको ऐसी बातें नहीं बतानी है तो दोस्तों अब आपको कमेंट करके बताना है कि आप इन में से कौन सी गलतियां लगातार दोहराते चले आ रहे हैं दोस्तों जीवन में हर इंसान गलती करता है गलती करना बुरी बात नहीं है मगर गलती को नहीं सुधरना उससे भी बुरी बात है दोस्तों आपको कुछ ऐसे उपाय करना चाहिए जिससे आपकी गलती भी धीरे-धीरे समाप्त हो जाए और ईश्वर की नजरों में आप धीरे-धीरे पुन्य की भागी बनते जाए उपाय को भी आप ध्यान से सुनियेगा और उन्हें अपने जीवन काल में अवश्य अपना आएगा घर में सुबह सुबह कुछ देर के लिए भजन अवश्य लगाएं घर में कभी भी जाडू को खड़ा करके नहीं रखें उसे पैर नहीं लगाएं नहीं उसके ऊपर से गुजरे अन्यतह घर में बरकत की कमी हो जाती है जाडू हमेशा छुपा कर रखें बिस्तर पर बैठ कर कभी खाना न खाएं ऐसा करने से धन की हानी होती है लक्ष्मी छेक्स निकल जाती है घर में अशान्ती होती है घर में जूते चपल इधर उधर बिखेर कर या उल्टे सीथे करके नहीं रखने चाहिए इससे घर में अशान्ती उत्पन्न होती है पूजा सुभह छे से आठ बजे के बीच भूमे पर आसन बिछा कर पूर्व या उत्तर की और मुहा करके बैठ कर करनी चाहिए पूजा का आसन जुट अथवा कुशका हो तो उत्तम होता है पहली रोटी गाय के लिए निकाले इससे देवता भी खुश होते हैं और पितरों को भी शान्ती मिलती है यदि घर में पत्नी अपने हाथों में कम से कम दो सोने की या पीली चूड़ी पहने तो भी दामपत्य जीवन में प्रेम और घर में सुख बना रहता जहां तक संभव हो, मंगलवार, ब्रहसपतिवार और शनिवार को घर का कोई भी सदस्य न तो ना खून, बाल, कारटें और ना ही शेव बनाए इसके अतिरिक्त ब्रहसपतिवार और शनिवार को घर में कपड़े भी न धोएं नहाते हुए सर को गीला न करें और बालों में तेल भी कतई न लगाएं यदि व्यक्ति सुबह नाश्टे में पतनी या मा के द्वारा केसर मिश्रित दूध का सेवन करें और काम में जाते समय नियम पूर्वक उनके हाथ से जबान में केसर लगाए और थोड़ी सी चीनी खाए तो घर में सदैव सुख शांती और आर्थिक संब्रद्धि बनी रहती है यदि घर में क्लेश रहता है घर के सदस्यों में मतभेद रहते हैं तो घर में आटा शनिवार को ही पिसवाएं या खरीदें और साथ ही सौ ग्राम पिसे काले चने भी लें जो उस आदटे में मिला दें जल्दी ही स्थिती में सुधार होते हुए देखेंगे जब भी घर में खाने पीने की कोई वास्तु मिठाई आएं तो सबसे पहले भगवान को भोग लगाएं फिर घर के बड़े बुज़ुर्गों और बच्चों को देकर ही पती-पत्नी उस वस्तु का सेवन करें बहुत ही चमतकारी और परखा हुआ उपाए है यदि पती-पत्नी में से कोई भी दूसरे से नाराज है तो खुमी का पुष्प एक माशा शहद में मिलकर खिलाने से उनके बीच का मनमुटाव दूर हो जाता है उनका पूनह मेल हो जाता है यदि किसी स्त्री का पती बहुत ज्यादा क्रोध करता हो तो वह स्त्री शुक्ल पक्ष के प्रथम रविवार, सोमवार, गुरुवार या शुक्रवार किसी भी दिन नए सफित कपड़े में एक डली गुड चांदी एवं तामबें के दो सिक्के एक मुट्डी नमक और एक मुट्टी गेहूं को बंध कर घर में कहीं भी चुपचाप रख दें कुछ समय बाद पती का स्वभाव बदलने लगेगा हबात बात पर क्रोध करना बंध कर देगा यदि कोई स्त्री नियमित रूप से शनिवार को चमेली का दीपक जलाकर श्री सुन्दर कांड का पाठ करती है या किसी योग्य ब्राह्मन से करवाती है तो उसका घर, पती तथा बच्चे हमेशा किसी भी प्रकार की विपदा से बचे रहते हैं यदि सापताहिक न हो सके तो भी माह में कम से कम एक बार सुन्दर कांड घर में अवश्य ही होना चाहिए यदि घर में पती पतनी के मध्य ज्यादातर क्लेश होता है तो उनमें से कोई भी शुक्लपक्ष के किसी भी शुक्रवार को सुभह स्नान करके सपेद वस्त्र धारन करके कम मीठे सपेद चावल बनाएं फिर उन्हें किसी बड़े पात्र में निकाल कर उसमें बूरा महीन चीनी और शुद्ध घी मिलकर सफेद गाय को खिलाएं तक करने से दोनों के बीच क्लैश खत्म हो जाएगा यदि पुत्र रुष्ट है तो पिता प्रत्येक शनिवार को सुबह पीपल में मीठा जल एवं शाम को सरसों के तेल का दीपक जलाएं या सरसों के तेल की धार अर्पित करें तो बहुत ही जल्दी पिता पुत्र के मध्य अवरोध खत्म हो जाएगा शनिवार को पिता यदि अपने पुत्र को कोई भी नीले रंग का उपहार दे तो अतिशीगर पुत्र का पिता से मत भेद समाप्त हो जाता है बहन भाईयों के बीच में जगडा या मनमुटाव हो तो मंगलवार को सवा किलो गुड जमीन में दबाए हूँ संबंद आच्छे हो जाएंगे यदि किसी महिला का ससुर उससे नाराज रहता हो तो वह महिला प् चंद्रमा की किरणों में रखे और फिर वह खीर अपनी सास को खिला दे सास बहू में बनने लगेगी ये कुछ ऐसे चोटे चोटे और सहज उपाय है जिनको अपना कर हर व्यक्ति अपने परिवार में प्रम और सौहदय के वातावरण का निर्माण कर सकता है यदि घर में पति-पत्नी में मतभेद होते हैं तो ग्यारा गोमती चक्रों को लाल रंग की सिंदूर की डिब्बी में रखकर घर में रखें तो उनके बीच के सभी प्रकार के क्लेश दूर हो जाएंगे दामपत्य जीवन में प्रेम और सहयोग बनाए रखने के लिए नियमित रूप से केले ओफ पीपल व्रिक्ष की सेवा करें गुरू वार को केले ओफ पीपल दोनों के व्रिक्ष को जल अर्पित करें घी का दीपक जलाएं और शनिवार को पीपल में सरसों के तेल का दीपक जलाएं एवं मीठा जल अर्पित करें दम पत्य जीवन में निरंतर प्रेम बनाये रखने के लिए पत्नी अपने पती द्वारा भोजन करने के बाद उसके बचे हुए भोजन में से निवाला अवश्य खाएं किन्तु अपने बचे भोजन में से उसे नखाने दे ऐसा करने से पती हमेशा अपनी पतनी से प्रेम करता रहेगा और कभी भी किसी और स्त्री की ओर आकर्षत नहीं होगा एक बार तो अवश्य ही करे ऐसा कम से कम सप्ताह में यदि घर की स्त्री प्रतिदिन प्रातह उठते ही सर्व प्रथम मुख्य द्वार पर अपने इश्ट देव का नाम लेते हुए सुख और सौभाग्य के प्रार्थना करते हुए एक लोटा जल डाले तो उसका अपने पती से और उस घर के सभी सदस्यों का आपस में हमेशा प्रेम बना रहता है और उस घर का आर्थिक पक्ष भी हमेशा मजबूत रहेगा हनुमान जी को गुडध और चने ही क्यों चड़ाये जाते हैं हनुमान जी को जो भी प्रसाद चड़ाया जाता है उन सभी का अलग-अलग महत्व और फल है उन्हें इम्रती, नारियल, बेसन के लड़ू, रोठ, हलुआ, पान का बीड़ा आदी इसी के साथ उन्हें मुख् और चने के प्रसाद चड़ाया जाता है, गुड़ चने का प्रसाद, हनुमान जी को गुड़ और चने का प्रसाद तो अकसर चड़ाया ही जाता है, ये मंगल का उपाय भी है, इससे मंगल दोश मिटता है, गुड़ को अर्पित करने से सूर्य के दोश भी दूर हो जाते है यदि आप कुछ भी चढ़ाने की क्षमता नहीं रखते या किसी और कारण से चढ़ा नहीं पाते हैं तो सिर्फ गुड और चना ही चढ़ाकर हनुमान जी को प्रसंदर कर सकते हर मंगलवार और शनिवार को हनुमान जी को गुड और चने का भोग लगाएं इससे आपकी सभी परेशानियां दूर हो जाएंगी हलांकि आजकल गुड की जगह चिरोंजी ज्यादा मिलती है लेकिन चने के साथ गुड का ही संयोग होता है गुड और चना खाते रहने से खून की कमी भी दूर होती है और व्यक्ति में शारीरिक्ष्टी पैदा होती है गुड और चना न केवल आपको एनिमिया से बचाने का काम करते हैं बलकि आपके शरीर में आवश्यक उर्जा की पूर्ती भी करते हैं पूरा अवश्य पढ़े बहुत कुछ सीखने को मिलेगा मुख्यद्वार के पास करभी भी कूडादान ना रखें इससे पडोसी शत्र हो जाएंगे सूर्यास्त के समय किसी को भी दूध दही या प्याज मांगने पर ना दें इससे घर की बरक्कत समाप्त हो जाती है छत पर कभी भी अनाज या बिस्तर ना धोएं हों सुखा सकते हैं इससे ससुराल से संबंद खराब होने लगते हैं फल खूब खाओ स्वास्थ्य के लिए अच्छे हैं लेकिन उसके छिलके कूडा दान में ना डालें वलकि बाहर फेंके इससे मित्रों से लाब होगा माह में एक बार किसी भी दिन घर में मिश्री युक्त खीर जरूर बना कर परिवार सहित एक साथ खाएं अर्थात जब पूरा परिवार घर में इकटा हो उसी समय खीर खाएं तो माह लक्षमी की जल्दी माह में एक बार अपने कार्याले में भी कुछ मिश्ठान जरूर ले जाई उसे अपने साथियों के साथ या अपने अधीन नौकरों के साथ मिल कर खाएं तो धनलाब होगा उमीद है कि वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए फाइदे मंद रही होगी आपके जीवन में कुछ न कुछ बदलाव अवश्य लेकर आएगी यह जानकारी आपको पसंद आई है तो एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें और कमेंट में जय मा भवानी पूरे भक्ति भाव के साथ अवश्य लिखें माता की आपके उपर कृपा बनी रहेगी और हाँ यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले मिलते हैं अगले घ्यान वर्धक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद